हो या anniversary हो, केक तो बनता ही बनता है। क्यों ना आप घर बैठे ही बनाए फ्रेंड्स केक। तो आज मैं पूरी डिटेल में इस वीडियो में बताऊंगी कि कितना हाफ के जी केक के लिए प्रीमिक्स लिया और कितनी क्रीम और कितना इंच का टिन और गैस के ऊपर ही से हमने बेक किया है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज मैं बना रही हूँ हाफ के जी का चॉकलेट केक हार्ट शेप में। तो फ्रेंड्स मैंने 240 फोर्टी ml के कप से वन कप लिया प्रीमिक्स और उसमें डाला है पानी, बस और कुछ भी नहीं। और पूरा बैटर को हमने हार्ट शेप के मोल्ड में डाल के बेक कर लिया है गैस के ऊपर 35 मिनट्स के लिए। और अब हम यहाँ केक स्पॉन्ज को तीनों लेयर्स में कट करेंगे। और जो मैंने केक का जो टिन यूज़ किया है वो सिक्स इंच का है हाफ के जी का। तो इस तरीके से मैंने यहाँ तीनों लेयर्स में कट कर लिया है। अब हम इसकी आइसिंग करेंगे। जितना आपने प्रीमिक्स लिया है ना उतना ही आपको क्रीम लेना है। तो फ्रेंड्स अब मैंने लिया है सिक्स इंच का बेस और इस तरीके से रख के यहाँ आपको करना है शुगर सिरप। करने से हमारा जो केक है वो एकदम मुंह में डालने से घुल जाता है, इतना टेस्टी बनता है। तो पहले आपको बेस को इसलिए क्रीम लगाना है क्योंकि हमारा जो केक है ना वो हिले ना। तो ऊपर के साइड में इस तरीके से क्रीम लगा के अच्छे से आपको करना है स्प्रेड, के अच्छे से करना है स्प्रेड। तो फ्रेंड्स अब हम यहाँ डालेंगे चॉकलेट गनाश। जो डार्क कंपाउंड होता है ना उसमें आप दूध ऐड करके भी गर्म करके मेल्ट कर सकते हो, नहीं तो आप व्हिपिंग क्रीम इसमें डाल के मेल्ट कर सकते हो। तो ये चॉकलेट गनाश बहुत ही यम्मी लगता है। तो मैंने यहाँ चॉकलेट गनाश डाल के अच्छे से स्प्रेड किया है और थोड़ा सा चॉकलेट कद्दूकस करके यहाँ डाला है। और जो सेकेंड लेयर है वो भी इस तरीके से रखा है। देखिए फ्रेंड्स क्रीम में भी आपको कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, लाना है ओनली बीटर से बीट करना है। थोड़ी दूध की जैसी होती है क्रीम और जैसे आप उसे बीटर से बीट करते हो तो फूल के बहुत ज़्यादा हो जाती है। और मिक्स है फ्रेंड्स, ओनली आपको पानी डालना है, एक चम्मच ऑयल डालना है और जिस भी टिन में डालना है उस टिन में डाल के आप बेक कर सकते हो गैस के ऊपर। तो इस तरीके से मैंने सेकेंड लेयर रख के क्रीम स्प्रेड कर लिया है और अब मैंने यहाँ डाला है चॉकलेट गनाश और अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। और यहाँ और थोड़ा सा चॉकलेट हम ऐड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स क्रीम कैसे बनाते देखना चाहते हैं तो चैनल पे वीडियो अपलोड है और लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी फ्रेंड्स, तो आप चेकआउट ज़रूर करिएगा। जो थर्ड लेयर है उसे भी अच्छे से शुगर सिप कर लेना है और बाद में लास्ट में हम करेंगे क्रम कोटिंग। तो यहाँ मैं डाल के क्रम कोटिंग कर रही हूँ। तो देख सकते हो फ्रेंड्स केक में आइसिंग करने के लिए पहले क्रम कोटिंग और आइसिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। एकदम परफेक्ट तरीके की फिनिशिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो पहले आपको पूरी क्रीम से ना साइड से और ऊपर से क्रम कोटिंग कर लेनी है, बाद में इसकी आइसिंग। तो पहले क्रम कोटिंग करते जब हम केक जो स्पंज है वो उसको छुपाने के लिए बोलते हैं क्रम कोटिंग। तो इस तरीके से आपको आगे पीछे करते हुए अच्छे से स्प्रेड करके क्रम कोटिंग कर लेनी है और बाद में इसकी और एक लेयर आपको देनी है क्रीम की, तब हमारी जो आइसिंग है फिनिशिंग है एकदम परफेक्ट तरीके की बनती है। तो मैंने यहाँ पिंक कलर लिया है फ्रेंड्स, पहले मैंने क्रम कोटिंग परफेक्टली कर ली और अब बाद में मैंने लिया है पिंक कलर। पिंक कलर से इस तरीके से स्प्रेड करते हुए जा रही हूँ, देख सकते हो। साइड से मैंने थोड़ी थोड़ी जगह कवर कर रही हूँ, एक ही साथ पूरा नहीं कवर करना है फ्रेंड्स। और ऊपर के साइड में भी हम थोड़ी सी क्रीम में ही केक को कवर करेंगे। और पिंक और चॉकलेट उठ के दिखता है फ्रेंड्स, डिज़ाइन भी और लुक भी, तो इसलिए मैंने आज पिंक का यूज़ किया है। वाइट में भी मैंने गोल केक बनाया है फ्रेंड्स, आपने नहीं देखा होगा तो जाके चैनल पर ज़रूर देखिएगा। मैंने सेम गोल गोल में वाइट बनाया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से पिंक कलर ऊपर के साइड में भी डाल के अच्छे से करना है स्प्रेड। नीचे की जो क्रीम है वाइट वाली, वो पिंक में मिक्स नहीं होनी चाहिए। इस तरीके से आपको इसकी क्रम कोटिंग एंड फिनिशिंग कर लेनी है। तो अब हम क्या करेंगे, एकदम धीरे धीरे से है ना, जहाँ भी आपका स्पॉन्ज दिख रहा है थोड़ा क्रीम लगा लीजिएगा, यहाँ भी दिख रहा है। और इस तरीके से है ना थोड़ा थोड़ा क्रीम लेके आपको अच्छे से स्प्रेड करके बाद में क्या करना है, जो भी एक्स्ट्रा की क्रीम है उसको हटाना है और बाद में आपको साइड से अच्छे से फिनिशिंग देनी है। तो इस तरीके से पैचुला से घुमाकर अच्छे से फिनिशिंग देनी है और एकदम परफेक्ट तरीके की जो आपकी फिनिशिंग है वो बनती है। तो मैंने यहाँ लिया स्क्रैपर और बीच में से स्क्रैपर को ऐसे घुमाएंगे और ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम परफेक्ट तरीके से हमारी एकदम बेकरी स्टाइल आइसिंग हो गई है। और इस तरीके से मैंने इसको कर दिया है और देख सकते हो फ्रेंड्स, अब हम ऊपर के साइड में भी स्क्रैपर को घुमाएंगे। इससे क्या होता है, फिनिशिंग जो है, जिसको भी फिनिशिंग नहीं आती, ऊपर के साइड में भी प्लेन करना नहीं आ रहा है, तो वो इस तरीके से स्क्रैपर को ऊपर के साइड से घुमाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, घुमाने के बाद है ना एकदम परफेक्ट तरीके की फिनिशिंग बनती है और एकदम परफेक्ट। तो आपकी जो साइड की क्रीम है उसे भी हम निकाल लेते हैं। और फ्रेंड्स, आपका जो भी स्पॉन्ज दिख रहा है ना, उस स्पॉन्ज को थोड़ा और क्रीम लगा के स्प्रेड कर लेते हैं। तो इस तरीके से परफेक्ट आइसिंग हमने कर ली है एकदम परफेक्ट तरीके से। अब मैंने यहाँ लिया है चॉकलेट गनाश। चॉकलेट गनाश से इस तरीके से मैं आउटलाइन कर रही हूँ चम्मच से ही। आप चम्मच से नहीं, पैपिंग बैग में चॉकलेट गनाश डाल के करिएगा, मुझे आदत है इसलिए मैं कर रही हूँ। और इस तरीके से मैंने चम्मच से इसकी आउटलाइन कर रही हूँ और ऊपर की तरफ भी हम पूरा गनाश डाल के अच्छे से करेंगे स्प्रेड। और देखिए फ्रेंड्स, गनाश के साथ हम जब केक बनाते हैं ना तो बहुत ही एकदम रस रसीला होता है और एकदम देखते ही खाने का मन करता है। तो इस तरीके से आप बना के दीजिएगा। और चॉकलेट गनाश को इस तरीके से जैसे मैंने डाला है वैसे ही आपको पैपिंग बैग से डालना है। और इस तरीके से पैचुला पकड़ा है जैसे मैंने, वैसे ही पकड़ के आपको हल्के हाथों से इसे स्प्रेड करना है। दबाना बिल्कुल भी नहीं है फ्रेंड्स, नहीं तो जो क्रीम है और चॉकलेट गनाश है वो मिक्स हो जाएगा, फिर वाइट वाइट हो जाएगा, पूरा केक ख़राब हो सकता है। इसलिए आपको कि जितना हो सके उतना हल्के हाथों से करने की कोशिश कीजिए।
तो अब मैं यहाँ एकदम हल्के हाथों से इसे अच्छे से स्प्रेड कर रही हूँ। देखिए इस तरीके से, और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। सारे जो चीज़ें हैं वो रेडीमेड्स हैं और चॉकलेट गनाश भी जो चॉकलेट डार्क कंपाउंड होता है ना, वो भी रेडीमेड होता है। लाना है आपको दूध के साथ मेल्ट करना है, ओनली गर्म करके गैस पे एक तवा रखना है, तवा पे एक बाउल रख के उसे मेल्ट करना है। से मैंने चॉकलेट गनाश से अच्छे से कवर कर दिया है। अब हम यहाँ डेकोरेट करेंगे। तो मैंने यहाँ पिंक एंड ब्लैक में ही दिखाया था, तो यहाँ डेकोरेशन भी हम पिंक का ही करेंगे। और यहाँ मैं चाकू इसलिए घुमा रही हूँ क्योंकि गनाश के साथ है ना, हम जब फ्लावर्स बनाते हैं, डिज़ाइंस बनाते हैं तो फिसल के नीचे आता है फ्रेंड्स, इसलिए ट्रिक बता रही हूँ। जो बिगनर्स है, नए नए हैं, जो सीख रहे हैं, उनके साथ ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। तो मैंने यहाँ टूडी नोज़ल लिया है और टूडी नोज़ल से इस तरीके से हार्ट शेप में आउटलाइन दे रहे हैं। तो इस तरीके से आपको आउटलाइन देना है। और देखिए फ्रेंड्स कितना ये ब्यूटीफुल हमारा केक दिख रहा है, पिंक एंड ब्लैक में बहुत ही ब्यूटीफुल। तो इस तरीके से है ना, मैंने पूरे केक को, मुझे यहाँ फिसल रहा था तो मैंने यहाँ निकाल दिया। जब भी आपको क्रीम फिसलने लगी डेकोरेट वाली, वो निकाल दीजिएगा, नहीं तो वो आपकी डेकोरेशन ख़राब कर सकती है। तो अब मैंने यहाँ एक बीच में भी एक लगा दिया है क्रीम थोड़ा सा, क्योंकि शेप जो है वो अच्छे से दिखना चाहिए। तो इस तरीके से मैंने बना दिया है। अब मैं यहाँ बीच में फ्लावर्स बना रही हूँ, मेरे हाथ के वजह से आपको अच्छे से नहीं दिख रहा। तो वो देखिए फ्रेंड्स, फ्लावर बहुत ही ब्यूटीफुल बने हैं, ये देखिए एकदम लुक वाइज वाव। <laughs> तो इस तरीके से आप भी घर बैठे केक बना सकते हो। और आपको कोई भी डाउट हो केक के रिलेटेड तो कमेंट ज़रूर करिएगा। और यहाँ मैं नीचे के साइड में स्टार्स बना रही हूँ जैसे कि आउटलाइन के लिए, और बहुत ही परफेक्ट तरीके से मैंने इस तरीके से इसकी आउटलाइन बना रही हूँ, देख सकते हो फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स बहुत ही ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। birthday हो या anniversary हो, आप खरीद के लेके आने से अच्छा है आप घर पर बनाओ, बच्चे और फैमिली वाले भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे। तो इस तरीके से हमने इस केक को रेडी कर दिया है। और अब हम क्या करेंगे, एक एक स्टार यहाँ बीच में बना लेंगे। तो ये लुक वाइज मतलब थोड़ा सा अलग कुछ करेंगे ना, तो डिज़ाइन में आप आपकी आइडिया जो होती है वो डिज़ाइन आप उसमें बनाते रहो, अपने आप से डिज़ाइन आती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि अरे बाबा केक की ऑर्डर तो आ गई पर समझ में नहीं आ रहा कि क्या डिज़ाइन बनाए, इसलिए जो आपके मन में आता है ना वो हल्का फुल्का सा डिज़ाइन बनाया करिएगा जैसे भी आपको आए। और अभी मैंने सिल्वर का स्प्रे लिया है, इस पर स्प्रे किया है, इससे हमारा केक को बहुत ही ज़्यादा शाइन और बहुत ही ज़्यादा केक हमारा लुकफुल लगता है इससे। और ये बहुत महंगा आता है और इसे हम खा सकते हैं फ्रेंड्स। और इस तरीके से मैंने यहाँ सिल्वर स्प्रे कर दिया है और ये देखिए हमारा केक कितना शाइन मार रहा है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ सिल्वर के बाउल्स और थोड़ा सा न्यूट्रल जेल डाला है बीच में, चेरीज नहीं थे। हमारा केक देख सकते हो फ्रेंड्स कितना लुकफुल लग रहा है और परफेक्ट हाफ के जी का चॉकलेट केक बन के रेडी है।
तो फ्रेंड्स, इसकी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपकी राय। और वीडियो मेरी थोड़ी भी अच्छी लगी हो, यूज़फुल लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा चैनल पे न्यू हो तो। और इसकी जो केक हार्ट शेप का केक है ये आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये वाला जो केक है ना ये भी मैंने बनाया है, चैनल पे अपलोड है, जाके ज़रूर देखिएगा गोल वाला। ये फ्रेंड्स, ये पाइनएप्पल पेस्ट्रीज़ है, मैंने बनाई है और बहुत ही कम चीज़ों में इसमें बनाई है। चैनल पे वीडियो अपलोड है, आप जाके ज़रूर देखिएगा। बहुत ही इजी तरीके से मैंने पेस्ट्रीज़ बनाना दिखाया है। वीडियो लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब।